जय Hind, good evening, welcome to study power point, this is Ankit Maurya. Switch gear and protection की इस नए वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हमारे वीडियो के टॉपिक है induction type directional over current relay. जबकि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था induction type non directional over current relay. इस वीडियो में हमारी दूसरी टॉपिक है इसका। इस वीडियो में यह तो बताऊंगा, साथ में मैं आपको दूसरा एक reley है जिसे डिफरेंशियल reley कहा जाता है, इन दोनों के बारे में बात करने वाला हूं। वीडियो आप एंड तक देखिए, आप इसे समझिए बहुत ही इजी भाषा में। और मैं आपको बता दूं ना, सिर्फ एक reley का कॉन्सेप्ट सीख लीजिए और सबका फिगर बनाना सीख लीजिए किस तरीके से बनता है, बाकी आप पेपर में लिख ले जाओगे। बहुत ईजी है, बस वीडियो में एंड तक बने रहो और देखो और समझो ध्यान से। यह देखिए आपको दिखाया गया बहुत बड़ा सा इसका फिगर है, मैंने थोड़ा बड़ा साइज में बनाया भी है इसे है। आप देखना चाहते हैं तो आप बुक की हेल्प ले सकते हैं। अगर बुक में आप नहीं देख पा रहे हैं तो आप अगर कहेंगे तो हम इसका एक फोटो मतलब क्या करेंगे कि Telegram में दे देंगे, आप वहां से इसको देख लीजिएगा, मतलब पूरा एक साथ। इसमें होता क्या बेसिकली सा, यह जो आपका होता है यह डायरेक्शनल एलिमेंट होता है, यह आपका क्या होता है, डायरेक्शनल एलिमेंट होता है। जबकि ये जो नीचे दिख रहा है यह नॉन डायरेक्शनल एलिमेंट होता है, जिसे हम लोग ओवर करंट एलिमेंट के नाम से भी जानते हैं। अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा तो देखो मैं यहाँ पे क्या दिखाता, इसमें क्या था, यह आपका सीटीपीटी वाला कॉन्सेप्ट मतलब प्राइमरी सेकेंडरी लगा था और आपका सेकेंडरी का कुछ टर्म में यहाँ आए थे, ये कुछ इस तरीके से अरेंज था ना। बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट तो आपके इस वाले भाई साहब में भी तो अरेंज है, मतलब दो दो reley का एक साथ हम लोग यहाँ पे एक प्रकार से कहो तो यूज कर रहे हैं। तो आप करते क्या, पहले ध्यान से समझिए। देखिए ये पीटी से कनेक्टेड हो जाएगा और ये आपका सीटी हो जाएगा। सीटी जहां कनेक्ट होगा यानी जिस लाइन से हमें Protection करना होगा सीटी लगा के हम लोग यहाँ सप्लाई आएगी, इसमें अगर उसमें फॉल्ट हुआ तभी ज्यादा सप्लाई होगी, तो इसमें आएगी ना। देखो जब इन दोनों में सप्लाई आएगी, इन दोनों में सप्लाई आएगी तो यह दोनों क्या होंगे, इनका एक चुंबकीय क्षेत्र बन जाएगा। अब जब चुंबकीय क्षेत्र बनेगा तो भाई जब शॉर्ट सर्किट होगा तभी इसमें करंट आएगी, और जब चुंबकीय क्षेत्र आएगी जो डिस्क लगी है, ये आपकी क्या लगी है, डिस्क लगी, मूवेबल डिस्क, जो कि विपरीत दिशा में यानी एंटी क्लॉकवाइज दिशा में घूमती है और इस तरीके से रोटेट करेगी और ये जो दोनों पॉइंट लगे ना इससे आके चिपक जाएगा और तुरंत चिपक जाएगा तो भाई आपका तुरंत क्या करेगा, यहाँ से सिग्नल जाएगा कि भाई सर्किट ब्रेकर को कि आप सर्किट को क्या करना है, क्लोज सॉरी ओपन कराना है, तो तुरंत भाई आपका सर्किट ओपन करा देंगे। और इतना तो सिर्फ इसका हो गया ना, बल्कि ये देखो यहाँ पे क्या है, ये दोनों सीरीज में जुड़े हुए हैं, ये दोनों क्या है, सीरीज में जुड़े हुए हैं। तो यहां से पूरा लेकर के आएगा इसके पास, यह आपका क्या उल्टे दिशा में घूमता है और आपके यहाँ पे ट्रिप सर्किट लगी हुई, ट्रिप सर्किट आपका जाएगा वहां सिग्नल लेके भाई सर्किट ब्रेकर के पास तक। और यही है बेसिकली सा लिखने का कॉन्सेप्ट है, और वही पुराना वाला ही है। मेन यही है कि भैया इसमें करंट आएगी और उसी प्रकार से ये सीरीज में जुड़ा हुआ है तो इसमें भी करंट आएगी, और ये डिस्क आपकी मतलब जब क्या होगा फॉल्ट कंडीशन होगी, जब शॉर्ट सर्किट होगा, मतलब ये आप बोले थे हाई करंट जब ज्यादा होने लगेगी रेटेड से, तो भाई ये डिस्क मतलब विपरीत दिशा में घूमेगी और तुरंत सर्किट को मतलब सिग्नल भेजेगी सर्किट ब्रेकर को, भाई ट्रिप करना है सर्किट, और वो ट्रिप करा देगा। लिखने का तरीका समझिए आसान भाषा में बिल्कुल।
देखिए चित्र में induction type directional over current relay की संरचना आपको दिखाई गई थी। यह जो होता है नॉन डायरेक्शनल, वह रिवर्स पावर सप्लाई का कॉम्बिनेशन होता है। किसका किसका? नॉन डायरेक्शनल और रिवर्स पावर सप्लाई का कॉम्बिनेशन होता है। इन्हें हम क्या करते हैं, इन्हें एक ही केस में व्यवस्थित किया जाता है। इन्हें क्या कहते हैं, एक ही केस में व्यवस्थित किया जाता है और इनके जो कॉन्टैक्ट है यानी संपर्क है को सीरीज में लगाया जाता था। कौन कौन से? एक आपके डायरेक्शनल टाइप थे और एक नॉन डायरेक्शनल थे। इन दोनों को कॉम्बिनेशन टाइप का यहाँ पे है, इन दोनों को आपस में क्या सीरीज में लगाया जाता है, ताकि क्या होगा, दोनों जो reley है ना वह एक साथ एनर्जाइज्ड हो यानी ऊर्जित होकर के ऑपरेट करेगी। तो चलिए आगे देखिए क्या इसकी वर्किंग यानी किस प्रकार से यह काम करता है। अगर देखिए सबसे पहला, जब नॉर्मल कंडीशन होगी तो पावर का फ्लो आपका सेम डायरेक्शन में होता रहेगा, इसलिए डायरेक्शनल एलिमेंट जो आपका लगा हुआ है वो एनर्जाइज नहीं होगा। आप देख सकते हैं डायरेक्शनल एलिमेंट कहाँ पे लगा है, यही आपका डायरेक्शनल एलिमेंट लगा है। जब भाई नॉर्मल से आपकी सप्लाई फ्लो हो रही है तो कैसे ये लोग एनर्जाइज थोड़ी होंगे, जब नॉर्मल कंडीशन आती तभी ये लोग एनर्जाइज होंगे ना। तो नॉर्मल कंडीशन में कुछ नहीं होगा, ये जैसे थे वैसे पड़े रहेंगे। लेकिन आगे की कंडीशन में क्या होगा देखिए, जिसके कारण से नॉन डायरेक्शनल एलिमेंट भी एनर्जाइज नहीं होगा। जैसे ही सर्किट में क्या होगा, अब जब कुछ नहीं हो रहा था मतलब कोई एनर्जाइज नहीं हुआ तो भाई आपका सर्किट सही रहेगी। और जैसे ही क्या हुआ, सर्किट आपकी शॉर्ट सर्किट में गई, ठीक है, शॉर्ट सर्किट होता है तो क्या होगा, पावर का जो फ्लो होने लगता है वह दिशा बदल जाती है, ठीक है, दिशा आपकी बदल जाएगी और उस समय ज्यादा करंट फ्लो होने लगेगी। और जब दिशा बदलेगी तो क्या होगा, डायरेक्शनल जो एलिमेंट लगा है वो डिस्क घूमने लगती है। ध्यान दीजिएगा ये डायरेक्ट लिख दिया गया है, ये जो लिखा गया ना ये वाली लाइन ये डायरेक्ट लिखा गया है, क्योंकि वहां से करंट आएगी, ये दोनों आपस में चुंबकित होंगे। जब ये एक फ्लक्स ऊपर वाला देखो, ये दो फ्लक्स यहाँ पे होंगे, एक फ्लक्स यहाँ पे, एक फ्लक्स यहाँ पे, तो ये दोनों फ्लक्स में क्या होगा, एक प्रकार समझो कि मोटर के सिद्धांत पे ही समझ लो, उसमें दो होता है तो अंतरक्रिया करते हैं, उसी प्रकार समझो ये अपना टार्क लगाएगा, ये अपना, तो ये आपकी डिस्क घूमने के लिए फ्री है तो आपकी घूमने लगेगी विपरीत दिशा में। तो वही बताया गया यहाँ पे डायरेक्ट कह दिया गया कि डायरेक्शनल एलिमेंट भी घूमने लगती है, जिसके कारण क्या होगा, जिसके कारण से जो मूविंग कॉन्टैक्ट होगा वह फिक्स्ड कॉन्टैक्ट से मिल जाता है, और जैसे ही वे आपस में मिलेंगे वैसे क्या हो जाएगा भाई, वैसे आपका जो ओवर करंट एलिमेंट है ना वह एनर्जाइज्ड हो जाएगा। वह क्या हो जाएगा आपका, एनर्जाइज्ड हो जाएगा और डिस्क घूमने लगती है, ठीक है, और एनर्जाइज्ड होकर के डिस्क घूमने लगती है। देखो ये भाई साहब पहले एनर्जाइज्ड हुए, यह सीरीज में लगा हुआ है, तो यह जब घूमा तो आके इसको देखो टच करेगा। देखो ध्यान से समझो, यह जब घूमा तो आके इसको टच करेगा, और जब टच करेगा तो यहां से जो दोनों सप्लाई आ रही है यह क्या करेगा, इस वाले को पूरा कंप्लीट करेगा। देखो यहां से इसमें आ जाएगा आपका, और बाकी ये इससे पूरा जुड़ा है तो देखो पूरा कंप्लीट करेगा, यानी इन दोनों में भी हमारे फ्लक्स उत्पन्न हो जाएंगे। फ्लक्स उत्पन्न होंगे तो यह भाई साहब घूमेंगे, और ये जो दो, दोनों पॉइंट लगी ना, ये ट्रिप सर्किट से कनेक्टेड है, तो भाई आपका तुरंत ऑपरेशन करने के लिए भेज देगा सर्किट ब्रेकर को।
आगे बोल देगा कि और मूविंग कॉन्टैक्ट फिक्स्ड कॉन्टैक्ट से मिल करके ट्रिप सर्किट की सहायता से सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट करने के लिए एक सिग्नल भेज देगा और आपका ऑपरेट हो जाता है। तो बहुत बेसिक सा है, ज्यादा कुछ नहीं है, आपको फिगर याद रहेगा। आप इसको थोड़ा सा डायरेक्ट मतलब और भी शॉर्ट अगर करना चाहें, मान लीजिए पेपर में बाई चांस नहीं याद रहा तो कर ले जाएंगे, मतलब फिगर। इसी तरीके से देखो आपका नॉन डायरेक्शनल वाला भी था, तो बिल्कुल लगभग फिगर सेम सेम है, थोड़ा बहुत अंतर है, तो फिगर दो चार बार प्रैक्टिस कर लीजिए, बाकी पेपर में तो भाई छाप दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं जिसका नाम है डिफरेंशियल reley. डिफरेंशियल reley क्या होता है? यह वह reley होता है जो दो समान इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज पर वर्क करता है और इसका जो नाम पड़ा है इसकी संरचना से नहीं बल्कि इसके कनेक्शन के आधार पर पड़ा हुआ है। इसमें क्या होता है? इसमें यह होता है कि पहले से डिफाइंड वैल्यू कुछ रहेंगी, अगर उस डिफाइंड वैल्यू से कोई विपरीत आपकी करंट फ्लो हुई, ठीक है, मतलब उसमें थोड़ा बहुत डिसबैलेंस हुआ, तो ऑपरेटिंग कॉइल में एक करंट फ्लो होगी और यही करंट क्या होगी आपके सर्किट ब्रेकर को भाई, अ, भेज देगी सिग्नल कि भाई आप सर्किट को क्या कराना था, ओपन कराना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो circuit breaker, sorry circuit breaker नहीं, करंट ट्रांसफार्मर लगे हुए, यानी सीटी लगे हुए हैं। यह बीच में कुछ डॉट डॉट किया गया है, इसका मतलब यहाँ पे वे डिवाइस कनेक्टेड होंगे जिसे हमें Protection करना है, जैसे transformer, generator, motor, transfer, ट्रा, सॉरी ट्रांसमिशन लाइन, इन सभी को कनेक्टेड किया जाएगा। अब हमने सबको लिख दिया है, इसका मतलब जिसे प्रोटेक्ट करना, Protection करनी है उसको लगा दीजिएगा। बाकी एक मेरे कॉलेज में था भाई, पूछ रहा मतलब सर पढ़ा रहे थे तो एक कोई बंदा उठा और पूछ दिया सर बताइए कि ए नहीं लिखे थे सर वहां पे, तो कहें कि सर बताइए जनरेटर मोटर किसका हम Protection कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप समझ जाइएगा कि अपने अकॉर्डिंग बना लीजिएगा, जिसका भी आप Protection करेंगे उसको आप यहाँ पे जरूर से दिखाइएगा। ट्रांसफार्मर है तो ट्रांसफार्मर का सिंबल, मोटर है तो मोटर दिखाइए, जनरेटर है तो जनरेटर दिखाइए, ट्रांसमिशन लाइन है तो उसको उस तरीके से दिखा दीजिए। या आपका पायलट वायर होता है, या इक्यू, इक्यू पोटेंशियल आपका क्या होता है, पॉइंट होता है, और ये आपकी है ऑपरेटिंग कॉइल। ऑपरेटिंग कॉइल एक प्रकार से reley भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। जब इसमें क्या होगा, पहले डिफाइन वैल्यूज भाई इसमें करंट फ्लो होगी, तुरंत क्या होगा आपका reley ऑपरेट कर जाएगा। आगे देखिए लिखने का क्या तरीका है, बहुत ईजी आसान भाषा में। यह वह reley होता है या वह reley जो दो या दो से अधिक समान इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी, क्वांटिटीज के वेक्टर डिफरेंस पे कार्य करती है, वह आपका होता है डिफरेंशियल reley होता है। जब क्या होगा, यह होता है ना डिफरेंस क्या होता है, यह डिफरेंस पहले से डिफाइंड वैल्यू से अधिक होता है। यह डिफरेंस, जब यह डिफरेंस पहले से डिफाइंड वैल्यू से अधिक होगा तब आपकी reley ऑपरेट कर जाएगी। इसका मतलब यही होता है दोस्त कि जब इसके लिए दो बातें होनी चाहिए तभी यह ऑपरेट करेगी। सबसे पहला कि टू या मोर सिमिलर इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज होनी चाहिए, यानी दो या दो से अधिक इलेक्ट्रिकल सिमिलर क्वांटिटीज हो। और दूसरा होना चाहिए दियर क्वांटिटीज, जो आपकी ये क्वांटिटीज दी गई है वह शुड हैव फेजर डिस्प्लेसमेंट, यानी उन दोनों क्वांटिटीज जो दी गई है उनके बीच में 180 डिग्री का अप्रॉक्सीमेशन क्या होना चाहिए, फेज डिफरेंस होना चाहिए, डिस्प्लेसमेंट, तभी यह कार्य करेगा।
अब देखिए इसमें ज्यादा कुछ देखने को आपको नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि यह थोड़ा सा इसका सेंटेंस समझने की कोशिश कीजिएगा, बाकी फिगर याद रखिए पहले। इसका नाम जो होता है ना, इसकी संरचना से नहीं बल्कि इसके कनेक्शन के तरीके से पड़ा है। पार्श्व चित्र में यानी जो पीछे आपका बना हुआ चित्र था उसमें क्या दिखाया गया था, डिफरेंशियल reley के करंट टाइप का सर्किट है, ठीक है, करंट टाइप, क्योंकि दो प्रकार के होते हैं यहाँ, वोल्टेज और करंट दोनों टाइप के, लेकिन हम जो बता रहे हैं वो सिर्फ करंट टाइप के ही है, ठीक है, करंट टाइप के सर्किट है, जिसमें जो डॉट डॉट, जिसमें लाइन क्या है, जो डॉट डॉट दिखाई गई उसको ट्रांसफार्मर, जनरेटर, मोटर इस तरीके से प्रदर्शित करते हैं, जिसे हमें Protection करना है। तो आप इस लाइन को पेपर में मत लिखिएगा, ठीक है। आप क्यों नहीं लिखेंगे, क्योंकि आप सिर्फ एक को दिखा दीजिएगा, सिर्फ आपको समझने के लिए मैंने वहां डॉट लगाया और इस तरीके से किया है, ठीक है। आप transformer, generator, motor, transmission line, जिसको भी Protection करना चाहते हैं उसको दिखा सकते हैं वहां पे। अब देखिए ये दो प्रकार के थे, आप तो आपका एक है करंट डिफरेंशियल reley और एक वोल्टेज टाइप का है, लेकिन हम जो बताएंगे वो सिर्फ करंट वाला ही बताएंगे, ठीक है। तो आप समझिए करंट वाला क्या होता है। करंट वाले में क्या हुआ, बिल्कुल वही फिगर दिखाया गया है। यहाँ पे क्या किया गया है, जो फॉल्ट है वो बाहर दिखाया गया है, यहाँ पे दिखाया गया है, तो किस प्रकार से वर्किंग होगी। और दूसरा यहीं पे दिखाया गया है, ये देख सकते हैं दूसरा फिगर, जब हमारा ये तो एक्सटर्नल फॉल्ट था, या इंटरनल फॉल्ट, जब हमारे ट्रांसफार्मर में ही फॉल्ट आ जाए तो उस कंडीशन में किस तरीके से काम होगा। तो चलिए सबसे पहले फिगर देख लीजिए, फिगर देखिए और दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए। दो सीटी को दिखाया गया है, इस तरीके से आपकी सप्लाई आ रही है और जा रही है, यहाँ पे फॉल्ट दिखाया गया, ऑपरेटिंग कॉइल है, आई करंट आपकी फ्लो हो रही है। जिस फिगर का नाम हम देंगे कि differential protection during through fault external fault बोल सकते हो, एक्सटर्नल फॉल्ट की कंडीशन में इस प्रकार का डायग्राम। लेकिन अगर इंटरनल फॉल्ट हो जाए तो इस कंडीशन का डायग्राम होगा। आपकी ये करंट देखिए, इस वाली आई वन फ्लो होगी और दूसरे में इस तरीके से आई टू फ्लो होगी। यह दोनों मिलकर भाई आपके जो पहले से डिफाइंड वैल्यू है उससे भिन्न होंगे और हमारी तुरंत के तुरंत reley ऑपरेट कर जाएगी। तो देख सकते हैं इसको हम बोलेंगे चित्र जो हमारा टू है फिगर, उसमें भी ए जो नाम है fed from one end internal fault और दूसरे में fed from both end part, ठीक है। इस तरीके से दो फॉल्ट आपके दिखाए गए हैं। अब समझिए यहाँ पे इंटरनल फॉल्ट के चित्र में इंटरनल फॉल्ट Protection को प्रदर्शित कर रहा है चित्र एक में। इस केसेस में क्या होगा, जो सीटीज लगे हैं यानी करंट ट्रांसफार्मर्स जो लगे हैं के प्राइमरी में सेम करंट फ्लो होती है, ठीक है। दोनों प्राइमरी में क्या होगा, सेम करंट फ्लो होती है। यदि दोनों आपके जो सीटी है वह आइडेंटिकल हो तो इस कारण से सेकेंडरी जो उसकी है उसमें भी सेम करंट फ्लो होगी और सेम फेज में भी होगी, अतः आपका reley ऑपरेट नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, क्योंकि हमने पहले ही बता दिया दो या दो से अधिक सिमिलर यानी समान इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज होंगी तभी इस पे आपका काम होगा, ठीक है। अब इसमें जब कुछ सेम है तो आपका काम नहीं करेगा, लेकिन डिफरेंस क्रिएट होगा, क्योंकि डिफरेंस reley नाम ही इसका है। क्योंकि जैसे ही आपकी डिफरेंस करंट ऑपरेटिंग कॉइल में जीरो होगी, डिफरेंस करंट जो होगी वह ऑपरेटिंग कॉइल में जीरो होगी, उसके बाद देखिए क्या होगा, वैसे ही आपके जो चित्र दो है, चित्र दो में एक इंटरनल फॉल्ट को दिखाया गया, जिनमें से जो आपका फिगर ए है वह क्या शो कर रहा है, वह, वह शो कर रहा है one end fed circuit, and जो हमारा फिगर बी है वह शो कर रहा है बोथ एंड फेड सर्किट को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब फॉल्ट की कंडीशन को शो कर रहा है, जबकि पहला वाला हमारा इंटर एक्सटर्नल और दूसरा इंटरनल फॉल्ट को आपको शो करता दिख रहा है। अब देखिए इन दोनों केसेस में हम क्या देखते हैं, हम इन दोनों केसेस में यही देखते हैं कि, कि क्या होता है कि ऑपरेटिंग कॉइल में डिफरेंट करंट फ्लो हो रही है, ठीक है, ऑपरेटिंग कॉइल में क्या होती है, डिफरेंट करंट फ्लो हो रही है, अतः यहाँ पर reley ऑपरेट होगी और Protection प्रदान करेगी। मतलब जैसे उसे पता चला भाई सेंस कर ली, तुरंत सिग्नल भेजेगी सर्किट ब्रेकर को, सर्किट ब्रेकर को कहेगी कि भाई आप सीधे तुरंत के तुरंत जितना जल्दी जल्दी हो जाए पहुंचा उनके पास सिग्नल, और तुरंत वो कहेंगे भाई नहीं सर्किट को ओपन करना, कहीं फॉल्ट हुआ है, फिर फॉल्ट सीख करके आपका हो जाएगा आगे का काम। अब देखिए इस, इस टाइप के जो Protection होते हैं ना, इसे मर्ज प्राइस Protection कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, मर्ज प्राइस Protection कहते हैं। और एक बात ध्यान दीजिए, यह पूरी तरीके से काम नहीं करेगा, अभी आगे बताया जाएगा क्यों नहीं करेगा। देखिए मर्ज प्राइस Protection इस फैक्ट पर आधारित है कि जो दो सिटीज यूज की गई हैं वो आइडेंटिकल हो, यानी जब आइडेंटिकल होगा तब ऐसा काम होगा। लेकिन दोस्त आपने तो सुना ही है ना, आइडेंटिकल तो हम मान कर कर लेते हैं, आइडेंटिकल कुछ नहीं होता, हम लोग मान लेते हैं कि यह चीज आइडेंटिकल है। आइडेंटिकल अगर हम बात कर लें कि जैसे कि एक एग्जांपल के थ्रू ले लेते हैं कि भाई लोड जो हमारा है प्योर रजिस्टिव लोड है, प्योर कैपेसिटिव लोड है, क्या ऐसा कभी होता है कि प्योर रजिस्टिव लोड मिले और प्योर कैपेसिटिव लोड मिले, प्योर, प्योर इंडक्टिव लोड मिले, ऐसा होता है? नहीं होता है। अगर हम प्योर यूनिटी पावर फैक्टर बोले वो सही है, या लैगिंग लीडिंग बोले वो सही है, लेकिन प्योर कह देंगे ऐसा पॉसिबल नहीं है, सिर्फ हम लोग मानते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग कहा जा रहा है कि ऐसा सिर्फ प्रैक्टिकल में सत्य नहीं होता, सिर्फ ऐसा हम मानते हैं, जिस वजह से इसमें कुछ कमियां रह जाती हैं और इन्हीं कमियों को दूर करने के लिए परसेंटेज डिफरेंशियल reley का यूज किया जाता है। यानी कहने का मतलब यही रहेगा सब कुछ, लेकिन इसमें हम कुछ मॉडिफाई कर देंगे और जो मॉडिफाई करने पर जो reley बनेगा उसे परसेंटेज डिफरेंशियल reley या बायस्ड डिफरेंशियल reley के नाम से जाना जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो फिगर थी ना, यहाँ ऑपरेटिंग कॉइल है, इसी के सीरीज में, ठीक है, ये सॉरी इसी के सीरीज में, हाँ सीरीज में ही, तो यहाँ और यहाँ पे एक रिस्टार्टिंग कॉइल लगा देंगे और रिस्टार्टिंग कॉइल लगाने से इसका नाम चेंज हो जाता है, जो नया वाला हमारा बनता है वो कौन सा बन जाएगा, वह हमारा परसेंटेज बायस डिफरेंशियल reley आपका बन जाता है। अब देखिए यह एक दूसरी टॉपिक है, इसलिए हम इसको नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे इसके ऊपर किस तरीके से यह काम करती है। I hope आप समझ गए होंगे। अगर वीडियो लेक्चर आपको पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नए हो तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।